देली NCR समीट पूरे उत्तर भारत में अभी कड़ाकी की ठंडल और कोहरी का प्रकोप आने वाली पांस दिनों तक बरकरा रहेगा भारत मौसम विज्ञान विभांग ने कहा कि अगले पांस दिनों के दोरान उत्तर पक्षिम भारत के अलग-अलग इलाकों में सुबा के समय घना से बहुत घना कोहरा चाय रहने की संभावना है IMD ने ये भविश्मानी की है कि 15 जनवरी के आसपास भारत के पुरवत्तर मौनसूर की समापती के लिए परस्थित्या नुपूल हो रही है मौसम पुरवा नुमान अजनसी ने अपने रोजाना बुलेटिन में कहा है कि 15 जनवरी तक पंजाब के कुछ हिस्सों और हर्याना चंडीगर के अलग-अलग इलाकों में सुबा कुछ घन्टों के लिए घने कोहरे से स्थिती बने रहने की संभावना है शुकरवार को पुर्वी उत्तरप्रदेश के कुछ हिस्सों और पक्षिमी उत्तरप्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में सुबा कुछ घंटों के लिए घना से बहुत घना कोहरा चाय रहने की संभावना है अगले तीन दिनों तक घना कोहरा चाय रहने की संभावना है IMD ने ये भी उनुमान लगाया है कि शुक्रवार को पंजाब और उत्राखिंड के कुछ हिस्सो और हर्याना चंडीगड में वो 15 जनवरी तक पंजाब के अलगल इलाकों में सर्द दिन से लेकर के भीशन सर्द दिन के स्थिती जानी रहने की संभावना है उत्री राजस्तान में 12 जनवरी के सुबब बहुत घना कोहरा पढ़ने की संभावना है उसके बार इसमें कभी आएगी में पंजाब, हर्याना, चंडीगड, मिजोरम, मिघाले, त्रिपूरा में 11 से 15 जनवरी, जम्मू डिवीजन, हिमाचल प्रदेश, उरीशा, बिहार, पक्षिम, बंगाल, सिक्की में 11 और 12 जनवरी को सुबब कोहरा चाया रहेगा